पैर का अंगूठा पकड़कर यह बोलते ही आपकी मोहब्बत होगी आपके कदमों में। दोस्तों, यदि आप किसी से मोहब्बत करते हैं और उसे पाना चाहते हैं तो आप यह एक उपाय कर लो, आपको आपकी मोहब्बत मिल जाएगी। आपका प्यार आपके पकड़ में होगा, आपके कदमों में होगा। चाहे वह स्त्री हो या पुरुष हो, आप बड़ी आसानी से उसे अपने प्यार में पागल दीवाना बना सकते हैं। प्यार अगर रूठ गया है, आपसे बात नहीं करता, आपके पार्टनर से आपकी अनबन रहती है, आपके कार्यों में बाधाएं आने लगी हैं, कार्य शुद्ध नहीं होते, बिगड़ने लगे हैं, तो दोस्तों आप अपनी इच्छा के अनुसार अपने पैर का अंगूठा पकड़कर ये शब्द बोल करके आप अपनी इच्छा प्रकट कर सकते हैं और मन में जो चल रहा है उसे मांग सकते हैं। आपकी इच्छा अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, ये आपको कैसे करना है ये जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दें और अगर आप हमारे youtube channel पर नए हैं तो चैनल को भी subscribe करके बेल आइकन दबा लें, ताकि ऐसा ही ज्ञान आपको हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले प्राप्त हो सके। और मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, अगर आप भी भगवान श्री कृष्ण खाटू श्याम मुरली वाले से सच्ची मोहब्बत करते हैं तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे जय श्री कृष्णा अवश्य ही लिख दें। दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की ओर और बताते हैं कि आपने ये उपाय करना कैसे है। अगर आप स्त्री हैं और आप ये उपाय करती हैं तो आप अपने दाएं पैर का अंगूठा पकड़ कर करें और अगर आप पुरुष हैं तो आप अपने बाएं पैर का अंगूठा पकड़कर ये उपाय करें। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने चप्पल या जूते उतार कर आप अपने एक शांत अवस्था में बैठ जाएं, पालती मारकर। जिस अवस्था में आप बैठ जाएं, आप अपने मन और ध्यान को शांत करके आपके मन में जो चल रहा है, आप जो सोच रहे हैं उसे पूरा करना चाहते हैं तो आप उस पर ध्यान लगाएं और उसके बाद आप अपने पैर का अंगूठा पकड़ें। जैसा कि मैंने बताया है, अगर स्त्री हैं दाएं पैर का अंगूठा पकड़ें और अगर पुरुष हैं तो बाएं पैर का अंगूठा पकड़ें। दोस्तों, सबसे पहले आप अपने बाएं हाथ से अंगूठे को पकड़ें, उसके बाद खाना हाथ उस पे यानी कि दाएं हाथ भी उस पे रख लें और मन में आपको यह एक मंत्र बोलना है। मंत्र है ओम रम लम हम स्वाहा। मंत्र एक बार फिर सुन लें। ओम लम रम हम स्वाहा। दोस्तों, ये मंत्र आपको 21 बार बोलकर अंगूठे पे यानी कि अपने मुद्रा पर फूंक मार दें, जैसे कि आपने पकड़ रखा है उस पर फूंक मार दें, और उसी समय आपको सिर्फ तीन बार वह बोलना है जो आप पाना चाहते हैं। और बोल करके आप पहले अपना दायां हाथ उस मुद्रा से हटा करके अपने सर पर फिराएं और उसके बाद में आप अपने बायां हाथ उस पर से हटा करके अपने मस्तिष्क यानी माथे पर लगा लें और उसके बाद आप हाथ जोड़कर थोड़ी देर मन को शांत करके उस चीज़ के बारे में ध्यान करें जो आप पाना चाहते हैं। दोस्तों, आपकी इच्छा के अनुसार यह कार्य करेगा, ये आप फल आपको अवश्य ही मिल जाएगा। अंगूठे को व्यक्तित्व का धरोहर माना जाता है। अंगूठा बहुत ही शक्तिशाली चीज़ होती है जिससे किया गया उपाय कभी खाली नहीं जाता। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राधे राधे।